बिशुर पिकलांग का दिफस्पर रामपूर के सत्या नारायन मंदी परिसर में एक सामारों का आयोजन किया गया जिसमें मुख्या अतिती के तौर पर हिमाचल रेट क्रो सोसाइटी के उपाद्यक्स एबम मुख्या मंद्री की धर्म पतनी साधना ठाकुर उपस्तित हुई बच्चों रामपूर बाजार में रेले निकाली रेले के वाद समरों के दोरान विश्यस बच्चों ने बविन परिसुतिय दे कर अपनी प्रतिवा का लोहा मिनवाया मुख्या ठिथी डॉक्टर स्चाधना ठाको ने अपने संबोधन में बताया कि आज बागदोर वाले जीवर में हर आदमी आगे निकलने की होड में है और उसका लक्षया पैसा कमाना है लेकिन हम कभी गहराई से अपने समाज के बारे में नहीं सोचते इसलिए हमारा आगे बढ़ने का मकसर तभी पुरा होगा जब हम साथ वाले या बे सहारा को भी अपने साथ जोड़कर मुख्या धारा में लाएं उन्होंने लोगों से आवान किया कि समाज में सबको साथ लेकर आगे बढ़ने की कोशिश करे अध्यक्ष कोशिश एक आसा स्वाती वनसन ने बताया कि उनकी संस्ता बिशेश बच्चों को शिक्षा दे रही है बच्चों में उत्सा और आगे बढ़ने की लालसा हो इसे देखते हुए आज यहां साधना ठाकुल को अमंद्रित किया गया ताकि उनके मार्क दर्सन से बिशेश बच्चों में उत्सा बढ़े नूर्पुर की कमनला पज्चायत की राज के प्रात्मिक पाश्याला धंगल का भवन गिरने की कगार पर है और परशेशन कुम करनी नीन में सोया है नूर्पुर के पूर बिधायक आजे माहाजन ने ढंगल स्कूल का दोरा किया और स्कूल में पढ़ रहे बच्चों वो गाम बालों से मिले महाजन ने कहा कि नूर्पुर के मौजूदा बिदायक जिले के नाम पर तीन बार चुनाब लड़ चुके हैं पर स्कूल का कमरा क्यों नहीं बना पाए बिदायक लगवग डेड़ वर्ष पहले स्कूल में आये और स्कूल को एक हपते में गिराने का निर्देश दिया इनकी कर्णी और कत्नी में बहुत अंतर है और हर जगा यही कहते हैं कि हपते के अंदर अंदर काम शुरू हो जाएगा महाजन ने पर देश सरकास से मांग की है कि इस स्कूल को जल से जल ठीक करवाया जाए सोलल में रभीबार को सबजी मंडी पुराने वस्टेंड पर लगाया जाती है इस मंडी को सोलल के किसानों के लिए बनाया गया था ताकि किसान अपनी फसल को सीधा वाजार में बेच सके इस मंडी से किसान भारी फाइदा उठा रहे हैं गराट का आटा और गर की सुद लसी लोगों की पसंद बनती जा रही है इसके अलावा गोबी टमाटर पालेक वीबे सीधा मंडी में बेच कर अच्छा मुनाफा कमा रहे हैं लेकिन अब दीरे दीरे इस मंडी पर शहर के व्यपारी भी कब्जा जमानी लगे हैं किसानों की मांग है कि जिला परसेशन इस और ध्यान दे ताकि इस सब्जी मंडी में केवल किसान ही अपनी सब्जिया बेच सकी किसानों ने जानकारी देते हुए बताया कि शहरवासी गराट का आठा और लसी को बेहद पसंद कर रहे हैं उन्होंने बताया कि गाम की ताजा सब्जिया इस मंडी में किसान बेचकर अच्छा मुनाफा कमा रहे हैं लेकिन बेच आते हैं कि इस मंडी को सब्टा में एक दिन नहीं बलकि दो या तीन दिन लगाने की अनुमती परशेश्टन द्वारा दी जानी चाहिए ताकि किसानों को इस मंडी का बरपूर फाइदा मिल सके उन्होंने कहा कि सब्जी मंडी में सफाई का भी कोई परवन नहीं है गंदगी फ्याली हुई है और कोई सोचालया तक नहीं है सोलन के प्रति इस्टित निजी स्कूल में अध्यापक ने बिद्यार्थी को पीट दिया जिसके चलते बिद्यार्थी की बाजू तूट गई है बच्चे के माबाप बेहद ही दुखी है और उन्होंने अध्यापक को सीख देने के उधिसे से स्टोनल पुलिस थाने में अध्यापक के खिलाप शिकायत दर्ज करवा दी पुलिस ने भी मामले की संबीदन शिर्टा को देखते हुए जांच शुरू कर दी है पुलिस ने भी देर्थिका मेडिकल करवाया है और अध्यापक के खिलाप मामला भी दर्ज कर लिया है शिकायत करताब माता कमलेश ने बताया कि उनकी बेटे के साथ अध्यापक ने मार पीट की है जिसकी बजासे उसके बाजू की हड़ी तक तूट गई है इसके लिए बैच आते हैं कि अध्यापक के खिलाब सकत से सकत का रिवाई अमल में लाई जाए ताकि वो विश्या में जैसी गटना उनके बेटे के साथ गटी है बे किसी और के साथ ना हो बही स्कूल के परदाना चारे ने बताया कि गटना के दूसरे दिन उन्हें मालूम हुआ कि छातर के बाजुवे चोट लगी है उन्होंने उसे प्रात्मिक उपचार दिया और उसके परिजनों को सूचित किया तब उन्हें छातर ने बताया कि उसे अध्यापक ने मारा है अतिरिक्त पुलिच अधिक्षक शिपकुमार ने मामले के पुस्टी करते हुए कहा कि उन्हें शिकायत मिली थी कि स्कूल के भी देर्थियों को अध्यापक ने मारा है जिसके कारण उसकी बाजु की हड़ी भी तूट गई है फिलहाल स्विकायत के आदार पर मामला दर्श कर लिया गया है और जाच की जा रही है उन्होंने कहा कि जो भी इस मामले में उच्च कारवाई होगी बे अमन में लाए जाएगी